Hello everyone, welcome back to my channel. तो गाइज आज है हमारी क्लास 59 और आज की क्लास में हम लोग सीखेंगे गैदर्स वाली लॉन्ग स्लीव्स बनाना। तो जिन लोगों को नहीं पता है मैं बता देती हूँ कि हमने एक स्लीव की सीरीज़ स्टार्ट की हुई है, जिसमें से मैं आपको करीबन जो है 10-12 डिज़ाइन सिखाऊंगी, जिसमें मैं 9 डिज़ाइन ऑलरेडी आप लोगों को सिखा चुकी हूँ। ये हमारा 10वां डिज़ाइन है जिसमें हम लॉन्ग कफ स्लीव्स बनानी सीखेंगे। तो जिन लोगों ने नहीं देखी है पहले की क्लासेस, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप लोग वहाँ से चेक कर लेना, ठीक है जी। और हेल्पफुल रहे वीडियो और पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। तो चलिए फिर हम आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो जी ये है हमारा फैब्रिक। तो सबसे पहले हम इसको इस तरह से ऐसे खोलेंगे फैब्रिक को, और ये जॉर्जेट का फैब्रिक मैंने यूज़ किया है यहाँ पर। इसको हमने इस तरह से ऐसे डबल फोल्ड करना है, फिर इसी को हम ऐसे फोर्थ फोल्ड कर लेंगे क्योंकि हम दोनों स्लीव्स एक साथ कट कर रहे हैं। तो देखिए ये हमारा जो है चार तह में हो गया है हमारा फैब्रिक। अब ये जॉर्जेट है तो इसलिए मैं यहाँ पर इसको पिनअप कर रही हूँ ताकि कटिंग करते हुए ये इधर उधर खिसके नहीं। जॉर्जेट जो है वो बहुत ज़्यादा फिसलता है, तो इसलिए इसको पिनअप करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखिए मैंने इसको फोर फोल्ड में बिछा लिया है, मैं चारों तय आप लोगों को खोल के दिखा देती हूँ। तो देखिए चार तय में हमने इसको बिछा दिया है। अब हम इसकी लंबाई का निशान लगाएंगे। तो जो हमारी स्लीव्स की लंबाई है टोटल मुझे चाहिए 21 इंच, तो 3 इंच का मैं इसमें कफ अटैच करूँगी अलग से। तो मैं उस इसको जो है 19 इंच कट कर रही हूँ। 18 इंच वैसे हमें चाहिए, लेकिन 1 इंच ऊपर और नीचे मार्जिन के लिए जब हम कफ अटैच करेंगे और जब हम इसको आर्मोल की तरफ से अटैच करेंगे तो हाफ हाफ इंच हमें मार्जिन चाहिए होगा। तो इसलिए देखिए 19 इंच जो है मैंने इसकी लंबाई ली है, दोनों साइड से 19 इंच पर निशान लगाकर इस तरह से ऐसे निशान लगा दिया है। और अब जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हम कट कर देंगे। तो जी ये जो है हमारी स्लीव्स की लंबाई बच गई है। अब जिस साइड से हमारी स्लीव्स ओपन होती है वहाँ से करीबन साढ़े तीन इंच पर हम इस तरह से ऐसे निशान लगाएंगे। और यहाँ पर जो है 9 इंच मेरा आर्मोल है, तो देखिए आर्मोल का हम इस तरह से ऐसे निशान लगाएंगे। और अब जो ये यहाँ पर मैं 1 इंच जो है मार्जिन के लिए छोड़ूंगी और इस वाले निशान को ऐसे मिला दूंगी। वैसे हम जो है पूरा गोलाई करके मिलाते थे, तिरछा मतलब लाइन खींच के, लेकिन इस वाली स्लीव्स में हमने इस तरह से ऐसे मिलाना है और फिर यहाँ से हम इसको ऐसे गोलाई देंगे। ये देखिए इस तरह से। अब जो हमारी स्लीव्स का बॉटम है वो हम फिक्स रखते हैं, 6 इंच मेरा जो है आती है, तो मैं उससे डबल रखूँगी इसमें। तो मैं करीबन 12 इंच जो है इसका बॉटम रखूँगी और 1 इंच इसका मार्जिन का। ये देखिए। और अब फिटिंग वाले निशान को हमने फिटिंग वाले निशान से इस तरह से ऐसे मिला देना है और जो हमारा मार्जिन वाला निशान है उसको हमने मार्जिन वाले निशान से मिला देना है। इसका बॉटम हम इसलिए ज़्यादा रखते हैं और इसका आर्मोल भी, क्योंकि हम ऊपर भी थोड़ी सी जो है प्लेट्स डालते हैं और नीचे हमारी गैदर्स डलती हैं, तो इसलिए। अब देखिए यहाँ पर हम एक सेंटर का कट लगाएंगे और अब जिस तरह से हमने जो है इसकी मार्किंग की है सेम उसी तरह से हमने इसको कट कर लेना है। ये देखिए आर्मोल की साइड से कुछ इस तरह से और यहाँ से कुछ इस तरह से।
तो जी ये हमारी जो है स्लीव्स की अपर साइड की cutting हो चुकी है। अब हमने जो इसका कफ है उसकी cutting करनी है। तो उससे पहले हम इसको इस तरह से ऐसे खोलेंगे दोनों स्लीव्स को, और जो हमारा फ्रंट साइड होता है वो हल्का सा गहरा होता है, तो यहाँ पर हम जो है उसी गहराई की cutting करेंगे। आप चाहें तो पहले निशान लगा लें फिर cutting करें, या इस तरह से ऐसे अंदाजे से भी आप लोग कट कर सकते हैं। तो देखिए हाफ इंच करीबन मैंने इस तरह से ऐसे इसकी गहराई दे दी है। तो ये वाला साइड हमारा फ्रंट साइड रहेगा और यहाँ पर मैं एक कट भी लगा देती हूँ ताकि फ्रंट और बैक में हमें जो है आसानी हो उसको ढूंढने में। तो जी ये जो है हमारी स्लीव कट कर तैयार है। अब कफ के लिए हम इस तरह से ऐसे इसको नापेंगे। अगर आप लोगों को बिल्कुल फिक्स चाहिए जिसमें आप लोग बटन वगैरह लगाना चाहें तो कलाई से नापिएगा, वरना इस तरह से ऐसे हाथ करके यहाँ से नापिएगा। तो ये आ रहा है मेरा करीबन साढ़े आठ इंच। साढ़े आठ इंच मेरा इतना ढीला है कि मेरा ईजिली जो है हाथ चला जाएगा। तो देखिए इस तरह से मैं जो है इसको साढ़े आठ रख रही हूँ। और ये देखिए मैंने ये कफ के लिए फैब्रिक लिया है जिसकी चौड़ाई मैंने करीबन जो है सात इंच रखी है और जो लंबाई है वो हम करीबन दस इंच रखेंगे। और मैंने अस्तर और मेन फैब्रिक दोनों को कट किया है क्योंकि मैं ना एक जैसा बनाना चाहती थी। अब हम सबसे पहले जो है अस्तर को ये मेन फैब्रिक में जोड़ लेंगे, यहाँ पर चारों साइड सिलाई लगाएंगे। और फिर मैंने ये जो है करीबन तीन इंच चौड़ी और करीबन साढ़े आठ इंच लंबी एक जो है पेपर फॉर्म ली है, इसको मैं पेस्ट कर लूँगी आयरन की हेल्प से। तो जी यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, मैंने इसको पेस्ट कर दिया है। अब जो भी हमारा हाफ इंच का फैब्रिक बच रहा था उसको ऐसे ऊपर की साइड करते हुए मैं इसको ऐसे पिनअप कर दूंगी। पहले मैं आप लोगों को पिनअप करके दिखाऊंगी, फिर मैं स्टिच करके दिखाऊंगी, ताकि जो लोग बिगनर्स हैं उन लोगों को बहुत ज़्यादा आसानी हो और आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ आए। तो देखिए हमने जो हमारा फैब्रिक बचा है उसको हमने इस तरह से ऐसे हाफ इंच छोड़ के ही आपने पेस्ट करना है। उसको हमने इस तरह से ऐसे पिनअप कर दिया है, ये देखिए इस तरह से। अब इसको हम उल्टा फोल्ड करेंगे। ये देखिए हल्का सा जो है इस, इस साइड फैब्रिक छोड़कर इस तरह से हमने इसको उल्टा फोल्ड करना है। और अब जो है हम निशान लगाएंगे यहाँ पर। ये देखिए इस तरह से हमने इसको पहले फोल्ड करना है। अब यहाँ पर हम निशान लगाएंगे, मतलब हम इसलिए ऐसे करते हैं ताकि हमारी फिनिशिंग के साथ इसके अंदर हमारी गैदर्स चली जाएं और कफ हमारा बहुत जो है फिनिशिंग के साथ बने। तो देखिए ये जो लाइन क्रिएट हुई है, अब इसी लाइन को मतलब बिल्कुल इसी लाइन से हम लोगों ने इस साइड से भी ऐसे ही हमने फैब्रिक फोल्ड कर देना है। और यहाँ पर भी मैं सबसे पहले पिनअप कर दूंगी। ये देखिए इस तरह से। पिन्स ना बहुत ज़रूरी है, ये पिन आप ज़रूर रखिया रखा कीजिए और ना बहुत एहतियात भी बरतनी है, बहुत बार चुभ जाती हैं, ये मेरे को ध्यान नहीं रहता तो बहुत बार चुभ जाती हैं, तो बहुत जो है सावधानी से जो है इसको यूज़ करना। तो देखिए इस तरह से करके अगेन मैं इसको डबल फोल्ड करूँगी इस तरह से, और तीन साइड से इसको हमने इस तरह से ऐसे सिल लेना है। तो चलिए अब मैं सिल कर भी दिखाती हूँ। तो सबसे पहले हम पिन को इस तरह से ऐसे खोलते जाएंगे और जो आपके मशीन की सबसे बड़ी सिलाई है उसको आपने लगाना, उसको आपने लगाना है, क्योंकि बाद में हम ये वाली सिलाई खोलेंगे भी, सिर्फ हम फैब्रिक को रोकने के लिए इसको लगा रहे हैं। तो देखिए इस साइड से भी मैं ऐसे सिलाई लगा लूँगी। अब इस साइड से भी हम पिन को खोलते जाएंगे और एक सीधी सी सिलाई लगा लेंगे।
ये देखिए, अगर आप लोग बिगनर्स हैं तो ऐसे ही करके लगाइएगा, वरना आप लोग की फिनिशिंग नहीं आएगी। और अगर आप लोग को आता है तो आप जो है बिना पिन के भी जो है इसको इस तरह से ऐसे स्टिच कर सकते हैं। अब हमने इसको ऐसे डबल फोल्ड करना है इस साइड से, ये देखिए इस तरह से। और बिल्कुल जो हमारी पेपर फॉर्म है उसके साथ साथ जो है हम इसको ऐसे स्टिच करते जाएंगे। ये देखिए इस साइड से भी और इस साइड से भी, तीन साइड से आपने इसको बिल्कुल अच्छे से जो है स्टिच कर देना है। और यहाँ पर हम पक्का करेंगे और इसको कट कर देंगे। अब हमने कॉर्नर्स इसके कट करने हैं, ये देखिए इस तरह से। और जो भी आपको ज़्यादा एक्स्ट्रा फैब्रिक लग रहा है उसको कट कर दीजिए। और अब हम इसको ऐसे पलट लेंगे। तो जी पलट कर हमने कॉर्नर सबसे पहले निकालने हैं। तो कोई नुकीली चीज़ आप लोग ले लें और उससे इसके कॉर्नर अच्छे से निकाल दें। बहुत तेज़ से आपने कैंची ऐसे नहीं करनी है ना, वरना कभी-कभी बाहर भी आ जाती है तो वो आपका फैब्रिक ख़राब हो जाएगा। तो आपने बहुत आराम से करना है। तो जी हमारा कफ बनकर तैयार है। अब जो ये हमारी स्लीव्स है इसमें हम गैदर्स बनाएंगे। तो देखिए इसके बॉटम को हमने ऐसे खोल के रखना है और यहाँ पर जो हमारी मशीन की सबसे बड़ी सिलाई होती है वो लगा लेंगे। तो मैंने वो सिलाई लगा ली है। अब एक धागा पकड़कर हमने इसको इस तरह से ऐसे खींचना है तो ये हमारी गैदर्स बनती जाएंगी। अगर आप लोगों से इस तरह से गैदर्स नहीं बनती है तो आप लोग छोटी वाली सुई में धागा डालकर कच्चा टाका लगाकर भी यहाँ पर गैदर्स बना सकते हैं। तो देखिए हमने यहाँ पर गैदर्स बना ली हैं। अब जो हमारा कफ तैयार हुआ था उसके अंदर हम इसको इस तरह से ऐसे डालेंगे। आपने गैदर्स बिल्कुल कफ के बराबर जो है कर लेनी है इस तरह से। इस तरह से हम इसके अंदर डालेंगे और इसको भी जो है हम पिनअप कर देंगे ताकि हम जब इस पर सिलाई लगाएं तो बहुत ज़्यादा आसानी हो और फिनिशिंग बहुत अच्छी आए हमारी जो है कफ में, क्योंकि ये सबसे आगे रहता है। अगर इसकी फिनिशिंग अच्छी नहीं होगी तो ये बहुत बेकार दिखेगा। तो देखिए इसको करीबन हाफ इंच ऐसे अंदर करते हुए मैं यहाँ पर इसको पिनअप कर रही हूँ। और गैदर्स का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है आपने, कहीं पर बहुत ज़्यादा और कहीं पर बहुत कम ना हो, ये ध्यान रखना है कि बिल्कुल एक जैसी रहें। तो देखिए इस तरह से हमने इसको पिनअप कर लिया है और अब चलिए हम इस पर ऐसे सिलाई लगा देंगे यहाँ पर। तो देखिए मैं इस तरह से ऐसे इसको रखूँगी और एक एक करके पिन निकालती जाऊंगी और बिल्कुल अच्छे से इसको रखना है ताकि हमारी गैदर्स ख़राब ना हो, इस बात का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। और सिलाई बहुत फिनिशिंग के साथ लगानी है, जितनी फिनिशिंग से आप सिलाई लगाएंगे उतनी ही अच्छा जो है, उतनी ही अच्छी जो है आपकी स्लीव दिखेगी। तो देखिए मैं बिल्कुल किनारे पर ऐसे सिलाई लगा रही हूँ और गैदर्स का मैंने बहुत ज़्यादा ध्यान रखा है कि बिल्कुल एक जैसी रहें। तो देखिए जी अब लास्ट में हम इसको पक्का करेंगे और यहाँ पर इसका धागा कट कर देंगे। तो जी जो हमारी स्लीव है वो देख सकते हैं आप लोग कितनी फिनिशिंग के साथ हमारा कफ बनकर तैयार हुआ है। अब हमने इसको क्या करना है, इसमें जोड़ना है। ये मैंने पहले से जो है इसको तैयार कर लिया है। इसको हम ऐसे सीधा करेंगे और सीधे से सीधी मिल, साइड मिलाते हुए हमने स्लीव्स को रखना है सबसे पहले। ये देखिए इस तरह से हम इसको रखेंगे और इस बात का ध्यान रखेंगे कि जो हमारा गहराई वाला पार्ट होता है वो फ्रंट साइड रहे, फ्रंट साइड फ्रंट से ही मिलना चाहिए। तो देखिए उसको इस तरह से हम इसके ऊपर रखेंगे और जो हमारी स्लीव्स है उसको हमने जो हमारा आर्मोल है उससे बिल्कुल इस तरह से ऐसे मिलाना है और इसको पिनअप करते जाएँगे। बिना पिनअप किए हुए आप लोगों से ये वाला स्लीव्स नहीं बनेगा, तो आप लोगों ने पिनअप इस तरह से ऐसे करना है। देखिए बिल्कुल कॉर्नर, पहले कॉर्नर से मिलाएँगे इस तरह से। और मैं बिल्कुल भी जो है बहुत इसकी स्पीड नहीं बढ़ा रही हूँ ताकि आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ आए। अब एक पिन हम यहाँ पर भी लगा देंगे और अब दूसरे साइड पे भी हमने सेम इसी तरह से ही करना है। ये देखिए इस तरह से हम इसको अब ऐसे मिलाएंगे। सबसे पहले कॉर्नर से कॉर्नर को हमने इस तरह से ऐसे मिलाना है और इसको पिन अप कर देना है। अगर आप लोगों ने ये मिस कर दिया ना तो आप लोग को फिर ये स्लीव अच्छे से नहीं बैठानी आएगी, तो आप लोगों ने ये बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। जिस तरह से मैं बैठा रही हूँ सेम उसी तरह से आप लोगों ने भी बैठाना है। तो देखिए मैंने दो दो पिन दोनों तरफ लगा दी हैं। ये देखिए इस तरह से। अब जो हमने सेंटर का कट लगाया था ना स्लीव्स में, उस सेंटर के कट को हमने कंधी की सिलाई से इस तरह से ऐसे मिलाना है और यहाँ पर भी हम एक पिन लगा देंगे। सेंटर से सेंटर को मिलाते हुए हमने सबसे पहले इसको पिन अप करना है। ये देखिए इस तरह से। अब हमने इंची टेप लेना है और जो हमारी कंधी की सिलाई है उससे साढ़े तीन इंच पर मैं इस तरह इस साइड निशान लगाऊंगी और साढ़े तीन इंच पर मैं इस साइड निशान लगाऊंगी, क्योंकि जो हमारी गैदर्स हैं वो हम इतने ही बीच में जो है डालेंगे। तो देखिए अब सबसे पहले हम जो है बिल्कुल किनारी से एक एक पिन निकालते जाएंगे और इस तरह से ऐसे इसको स्टिच करते जाएंगे। और खींचना बिल्कुल भी नहीं है आपने, क्योंकि जॉर्जेट है और एफ फैब्रिक हो जाता है यहाँ पर तो वो खिंच जाता है। तो देखिए ये जो हमारा निशान था ना, इस निशान तक सबसे पहले हमने इसको सिंपल ऐसे ही सिल लेना है, कोई भी प्लेट वगैरह नहीं बनानी है। तो देखिए निशान तक मैंने सिल लिया है। अब जो हमारा सेंटर था उसकी तरफ रुक करके हम इस तरह से ऐसे प्लेट बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से हमने एक प्लेट बनानी है और इस तरह से ऐसे इसको पिन कर लेना है। फिर अगेन हम दूसरी प्लेट बनाएंगे। मतलब अब इतने ही बीच में हम जितनी प्लेट हमारी बन सके हमने उतनी प्लेट्स बनानी है। तो देखिए दूसरी प्लेट बनाई मैंने, इसको भी पिन अप कर लिया। अब यहाँ पर मैं जो फैब्रिक बचा है उसकी अगेन प्लेट बनाऊंगी। तो यहाँ पर मेरी करीबन पाँच प्लेट्स बनी थी। हाँ जी, तो देखिए ये हमने तीसरी प्लेट बना ली है और ये हमारी चौथी प्लेट। मतलब जित आप अपने हिसाब से प्लेट्स बनाएं, यहाँ पर आप लोग गैदर्स भी बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप लोगों ने प्लेट्स ही बनानी है, बट मुझे प्लेट्स पसंद है तो इसलिए मैं छोटी-छोटी प्लेट्स बना रही हूँ। अगर आप लोगों को गैदर्स पसंद है तो आप लोग यहाँ पर गैदर्स भी बना सकते हैं। उसी तरह से बिल्कुल बड़ी सिलाई करके जो है सिलाई लगा लीजिए, फिर उसको खींच कर गैदर्स बना दीजिए। तो देखिए अब मैं बिल्कुल इसके बराबर इसको कर लूँगी और एक एक पिन जो है निकालती जाऊँगी और इसको स्टिच करती जाऊँगी। ये देखिए इस तरह से।
अब देखिए सिलते सिलते हम सेंटर तक आ जाएँगे बिल्कुल, और अब इस साइड से भी हमने अगेन वैसे ही प्लेट बनानी है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जो हमारा निशान है ना, उस निशान तक हमने पहले बिल्कुल सादा सिलना है, सिंपल। तो देखिए उस निशान तक मैं बिल्कुल फैब्रिक को ऐसे मिलाकर यहाँ पर एक पिन लगा दूंगी ताकि हमें एक आइडिया मिल जाए कि हमें यहीं तक बस जो है प्लेट्स बनानी है। और अब दूसरी तरफ को रुख करके, मतलब जो हमारी कंधी है उस साइड को रुख कर कर हमने इस तरह से ऐसे प्लेट्स बनानी है और इसको भी हम अगेन ऐसे ही पिनअप करते जाएंगे। ये देखिए इस तरह से सेम वैसे ही हम करेंगे जैसे हमने उस साइड किया था, बस इसका रुख पलट देंगे ताकि ये एक दूसरे के जवाबी बने। ये देखिए इस तरह से। I hope कि आप लोगों को समझ आ रहा होगा, क्योंकि मैं जितने अच्छे से एक्सप्लेन मतलब कर सकती थी उतने अच्छे से मैंने कोशिश की है। तो I hope कि आप लोगों को समझ आ रहा हो। तो कुछ भी गड़बड़ लग रही हो या समझ नहीं आ रहा होगा तो मुझे नीचे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। अगली बार से मैं ध्यान रखूँगी कि और क्या मैं अच्छे से बता सकती हूँ। तो इसलिए आप लोगों ने मुझे कॉमेंट ज़रूर करना है कि आप लोगों को क्या क्या पसंद आता है, क्या क्या पसंद नहीं आता है। तो देखिए अब ऐसे पिनअप पिन्स जो हैं हमारी, उनको निकालते निकालते हमने इसको स्टिच करते जाना है। मैंने बिल्कुल भी कट नहीं किया, क्योंकि जो जो दिक्कतें मुझे आ रही हैं वो वो दिक्कतें आपको भी आएंगी, तो इसलिए मैंने बिल्कुल भी जो है स्किप नहीं किया है वीडियो। पूरा मैंने इस तरह से ऐसे दिखाया है ताकि आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियरली जो है समझ आए। और देखिए अब मैं बिल्कुल अच्छे से जो है आर्मोल और स्लीव्स को ऐसे मिलाते हुए यहाँ पर सिलाई लगाती जा रही हूँ। और अगेन मैं आप लोगों को बोल रही हूँ कि अगर आप लोग खींचेंगे ना तो आपकी स्लीव्स में बल पड़ने लगते हैं, झोल आ जाती है, तो आप लोगों ने खींचना नहीं है। तो देखिए स्लीव हमारी जुड़ गई है। अब मैं इसको सीधी तरफ से आप लोगों को दिखाती हूँ। तो देखिए सीधी साइड से ये इस तरह से देखिए, देखिए कितनी अच्छी जो है बीच में एक बड़ी प्लेट बनी है हमारी और दोनों साइड ऐसे हमारी प्लेट बनी है, कितनी फिनिशिंग के साथ जो है हमारी स्लीव्स लगकर मतलब अटैच होकर तैयार हुई है। अब हमने इसको उल्टी साइड से ऐसे डबल फोल्ड करना है इस तरह से, और यहाँ से हम सिलाई लगाते जाएंगे। कई लोग क्या करते हैं, यहाँ पर डोरी अंदर से लगाते हैं, फिर इस पर जो है बटन वगैरह लगाते हैं, हुक लगाते हैं, तो आप उस तरह से भी बना सकते हैं। बट ये जो है मैं बिना डोरी हुक बटन के बता रही हूँ आप लोगों को। और अब इस तरह से करीबन हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए हम इसको स्टिच करते जाएंगे। अगर आप लोगों को डोरी वाला, पाइपिंग वाला, मोती वाला सीखना है ना तो मुझे बताइएगा, जिस पर कफ पर हम इस तरह से बनाते हैं काज करके, तो वो वाला डिज़ाइन भी मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगी। आप इसी वीडियो में मुझे कॉमेंट करिएगा अगर आप लोगों को सीखना है तो। ये मैं विदाउट काज बटन के बता रही हूँ आप लोगों को। अब देखिए नीचे तक जो है हम सेम इसको इसी तरह से ऐसे ही स्टिच कर देंगे। अब जो हमारे इसकी फिटिंग है कोटी की, उसके अकॉर्डिंग हम इसको सिलना शुरू करेंगे। और ये ना मैंने एक अंगरखा स्टाइल जो है पूरी डिज़ाइनर फ्रॉक जो है डिज़ाइन की है, फ्रॉक या मैक्सी ड्रेस आप कुछ भी बोल सकते हैं। तो इसका वीडियो इंशाल्लाह जो है नेक्स्ट वीडियो में दूंगी मैं।
तो देखिए, एक साइड हमने अपनी स्लीव को इस तरह से ऐसे जोड़ दिया है और सीधी करने के बाद मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। ये देखिए, कंधी की साइड से कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है और नीचे की साइड से भी कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है। बहुत अच्छी फिनिशिंग से जो है बनकर तैयार हुई है। अब दोनों साइड में आप लोगों को लगा लूँ, फिर मैं जो है इसकी फाइनल लुक आप लोगों को दिखा तो जी, दोनों स्लीव्स मैंने यहाँ पर इसकी बना ली हैं और बहुत फिनिशिंग से जो है हमारी बनकर तैयार हुई हैं, आप लोग देख सकते हैं। अब मैं इसका नीचे घेरा जो है जोड़ लूँगी और फिर ये हमारी फुल कंप्लीट है। तो यहाँ पर मैं ट्राई कर रही थी तो मैंने थोड़ी सी क्लिप ले ली है, वही मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। बाकी इस ड्रेस का पूरा जो है कटिंग stitching का ट्यूटोरियल मैंने जो है वो रिकॉर्ड किया है, तो मैं उसकी जल्दी से एडिटिंग करके इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में डालूंगी। तो I hope कि आप लोगों को वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।